So 3 दिन में आने वाले Royal Rumble Pay-per-view के मैं आपके लिए 5 rumors लेके आया हूँ बड़े बड़े rumors जो बाहर आये हैं क्या-क्या हो सकता है rumor is वसे Seth Rollins के match में Bloodline and Broke Lesnar का कुछ हो सकता है क्या Royal Rumble पर and Broke Lesnar and Royal Rumble match का जो link है उसकी भी बात करते हैं So पहले rumor पर चलते हैं उमर का कहना यह ए कि बुभी लैश्नर के मैच के दोरान उसोस यानी ब्लड लाइन उन पर अटैक कर सकते हैं और अथे जो की उन्होंने अभी अभी जीता है और बोवी लैश्ली बन सकते हैं हमारे डव्यवली चेंपियन और यही चीज के कारण Wrestlemania पर रोमरेज वसिस ब्रोक लेसनर हो सकता है युनिवर्सल टाइटल के लिए तो अगर स्टोई लाइन की परपास से देखा जाए यह हो सकता है रोयल डंबल पर जब तक Drew McIntyre नहीं आये थे and yes रोयल डंबल मैच में अगर कोई बड़ी स्टार पावर चाहिए तो ब्रोक लेसनर हो सकते है और परवाइड कर सकते है next हम आते हैं Seth Rollins वसिस रोमरेज के मैच में rumors है कि Seth Rollins यह वाला मैच जीच जाएंगे लेकिन I think अभी भी रोमेरेज अपनी championship रिटेन करेंगे and guys इस match में हमें Kevin Owens भी दिख सकते हैं जो की बहुत ही अच्छे दोस्त है Seth Rollins के and match भी हुआ था उनका उसोस के साथ so let's see Kevin Owens की appearance होती है या फिर नहीं and क्या Kevin Owens help कर सकते हैं Seth Rollins की universal championship जीतने में next rumor यह दूड्रोप वसिस बैकी लिंच के match के दुरान most probably यह chances है कि बैकी लिंच ही हरा देगी डूड्रोप को बैकी लिंच डबली डबली के लिए बहुत important superstar है live events पर advertise होती है बैकी लिंच so वही retain कर सकती है अपनी championship next rumor यह बेली या Alexa Bliss में से हमारा winner हो सकता है women's royal rumble match में आपको बैली की लात पर जो चोट लगी थी अब वो शायद ठीक हो गई होगी और return भी हो सकता है बैली का royal rumble में यह उससे भी होड़ा rumor है वही देखा जाए Alexa Bliss का Alexa Bliss भी जीच सकती है कि वह अभी अभी रिटर्न करके आई है रोपर सब्सक्राइब आर देने चैनल को नोडिफिकेशन बैल जुरूर उन कर देना एंड लाइक तो आप मारी देते हो मैं नमें सोहेल बाई बाई